नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष। कई सालों से मैं अपनी SPIRITUAL लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन एक चीज़ थी जो मुझे रोक रही थी और वो है मेरे अंदर का हेट्रेड। वो तभी सॉल्व हुई जब मैंने उसको पूरी तरह से डिज़ोल्व कर दिया, या कहना चाहिए वो पूरी तरह से डिज़ोल्व हो गया, क्योंकि मैं कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझ पाया। हमारे पेरेंट्स ख़ास तौर से जो भी चीज़ें हमसे कहते हैं, अगर वो ऐसा कुछ है कि हमको परेशान करे और वो बार-बार कहते हैं, तो वो हमारे कॉन्फिडेंस को, हमारी लाइफ को पूरी तरह से ध्वस्त कर देता है। कोई भी माँ बाप अपने बच्चों का न बुरा चाहता है, न जानबूझ के बुरा करता है, लेकिन कुछ ऐसे शब्द हैं जिनको केवल टॉक्सिक कहना भी काफ़ी नहीं होगा। वो डेट्रीमेंटल हैं, वो डेंजरस हैं। अगर हमारे आसपास इतना ज़्यादा वायलेंस है, इतने लोग बीमार पड़ रहे हैं, डिप्रेस्ड हो रहे हैं, तो उसका कहीं ना कहीं एक कॉज है टॉक्सिक वर्ड्स फ्रॉम पेरेंट्स या वो लोग जो गार्जियंस हैं। और ऐसे शब्द कहीं पर भी कोई भी किसी से कहता है तो ब्रेन को क्रिपल करने के लिए काफ़ी होते हैं, क्योंकि ये जो शब्द होते हैं टॉक्सिक वर्ड्स, ये जाते नहीं हैं, ये हमारे कान के ज़रिए ब्रेन में पहुंचते हैं और ब्रेन में जाकर के एक स्कार क्रिएट करते हैं, इमोशनल स्कार, जो बुढ़ापे में भी याद रहता है और वो इमोशनल रिलीज करता है। अभी हम लोग बात कर रहे थे ना ZENOGA एडवांस में, कि किस तरह से आप डीप meditation में नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि आपके ब्रेन में इमोशनल स्कार्स हैं उन सारी चीज़ों के लिए जो आपने बचपन में झेला है। तो ये कुछ है टॉक्सिक वर्ड्स जो आपको अपने बच्चों से नहीं कहना है। अगर आप बच्चे हैं तो अपने पेरेंट्स से इन चीज़ों के लिए बात करिए, उसको डिसॉल्व करिए। बट अगर आप खुद एक जागरूक पेरेंट हैं और आप चाहते हैं कि आपके बच्चे बहुत आगे बढ़ें, तो ख़ास तौर से इन शब्दों को तो ऐसे रखिए जैसे आप पॉइजन को ट्रीट करते हैं। कोई बहुत खतरनाक चीज़ होती है तो आप उठा करके घर से फेंक देते हैं, बदबूदार होती है, तो ऐसे ही इन शब्दों को अपनी वोकैबुलरी में से ही हटा दीजिए अपने बच्चों के लिए। तो कौन-कौन से वो टॉक्सिक वर्ड्स हैं जो आपको नहीं यूज़ करना चाहिए? सबसे पहला, बच्चों की अपीयरेंस के लिए कुछ भी टॉन्ट मारना। अगर आपका बच्चा देखने में बाकी बच्चों से पतला है या मोटा है, काला है या गोरा है, अगर उसके अपीयरेंस के लिए आपने इस तरह के शब्द यूज़ किए कि उसको एहसास होता है कि मैं अजीब व गरीब हूँ, तो आपको पता नहीं है आप उसको कतरा कतरा कॉन्फिडेंस को किल कर रहे हैं। ये सालों साल तक ख़त्म नहीं होता है। बहुत से लोग अपने करियर में बहुत आगे जाने के बाद भी अपने अंदर की ये इनएबिलिटी जो बचपन में पेरेंट्स ने कर दिया है, वो ख़त्म नहीं होती। अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे के लुक्स में, अपीयरेंस में कोई कमी है, तो सबसे पहले तो अपने mind में उसको रिजॉल्व करिए, क्योंकि हमारे लुक्स पे हमारा थोड़ी कोई जोर होता है। और आपको पता है, अगर हम बॉडी शेमिंग करना शुरू कर देते हैं बच्चों की, तो उनको ढेर सारी बीमारियां हो जाती हैं, जैसे ईटिंग डिसऑर्डर्स हो जाती हैं, उनका सेल्फ एस्टीम ख़त्म हो जाता है। प्रिंसेस डायना को जानते हैं आप? उनको ईटिंग डिसऑर्डर थी, वो तो दिखने में बड़ी खूबसूरत थी, तो उनको इस तरह की प्रॉब्लम क्यों हुई? कहीं ना कहीं हम जब बच्चों को कॉन्शियस कराते हैं कि तुम अजीबो गरीब हो, चाहे वो कैसे भी दिखते हो, दुनिया के खूबसूरत बच्चे को भी आप चाहें तो बॉडी शेमिंग करके उनके अपीयरेंस के बारे में कुछ बुरा भला बोल करके बीमार कर सकते हैं, डिरेंज्ड कर सकते हैं। तो प्लीज़ इसको अवॉइड करिए। दूसरी बात है बच्चों की एक्टिविटीज़ के लिए बातें बोलना। हमको लगता है कि जब हम किसी बच्चे को उनके चलने के ऊपर, उनके बॉडी के मूवमेंट के ऊपर, जैसे मैं देखता हूँ एक भाई साहब हैं, वो अपनी बेटी के लिए हमेशा ऐसे शब्द यूज़ करते हैं कि तुम झुक के क्यों चलती हो, टेढ़ी मेढ़ी क्यों चलती हो। उसके बालों को लेकर के बहुत वो परेशान रहते हैं, क्योंकि वो बच्ची बाल का बहुत ख्याल रखती है अपना, she is very conscious about her hair, और वो इसी चीज़ को लेकर के इशू बनाते हैं। और कुछ साल पहले जब मैंने देखा उस बच्ची को, तो साइकोलॉजिकली वो इतनी वीक हो चुकी थी कि उसकी ज़ुबान भी कांपती थी। इंडिया वो जगह है जहाँ पर अष्टवक्र जैसे लोग ऋषि हुए हैं। अष्टवक्र जानते हैं ना कौन थे? उनकी बॉडी आठ जगह से टेढ़ी थी, वो चलते थे तो पूरी बॉडी हिलती थी। अगर आप एक बच्चे को चाहते हैं कि वो ग्रेट बने, सुपर कॉन्फिडेंट बने, तो उसकी कमियों को मत याद दिलाइए उसे। उसके अंदर में कौन सी पॉजिटिविटी है उसको उजागर करिए, उसके बायस में लेकर आइए। कॉन्फिडेंस बड़े धीमे धीमे बिल्डअप होता है, सालों साल लग जाते हैं, टूटने में केवल कुछ सेकंड लगते हैं। इसलिए बॉडी शेमिंग करना बंद करिए। बहुत बार जब हम नाराज़ होते हैं तो बच्चों के लिए हम अजीबो गरीब विशेष बोलते हैं, ऐसी विशेष जो हम कभी नहीं चाहते पूरी हो जाएं। आपने कभी कहा है अपने बच्चे के सामने कि तुम मर जाते, तुम पैदा नहीं होते, मैंने अबॉर्ट क्यों नहीं करा लिया तुम्हारे लिए? ऐसी सारी बातें जिसमें आप बच्चे को ये दिखाते हैं कि आप उनके आपके घर में आने से रिग्रेट करते हैं, ये उस बच्चे को कैसा बनाता होगा, कैसा फील कराता होगा। कभी अपने शीशे में जाकर के खुद को ऐसे शब्द बोल के देखिए, और आप देखिए अगर यही चीज़ आप खुद को दो चार पाँच दिन तक बोलते रहें अपने आप को, आप खुद ही वीक महसूस करना शुरू कर देंगे। मिडिल क्लास पेरेंट्स होते हैं, बच्चों को बड़ा करने के लिए बहुत जद्दोजहद करते हैं, लेकिन ये फील क्यों कराते हैं? बच्चों को कभी ऐसा फील मत कराइए कि वो बर्डन है आपके ऊपर, कि तुम्हारे लिए इतना मुझे खर्चा करना पड़ रहा है। अगर खर्च कर रहे हैं तो खुशी खुशी करिए, अगर ज़्यादा लग रहा है तो कम करिए, लेकिन कभी एहसास मत दिलाइए। अगर आपके पास उस बच्चे के लिए महंगे कपड़े, महंगे फ़ोन, महंगा लैपटॉप खरीदने के लिए पैसा नहीं है तो जितना पैसा है उतने में ही खर्च करिए, लेकिन कभी भी ऐसा उसको एहसास मत कराइए कि वो आपके सर पे बोझ है। कभी ऐसा मत बोलिए उस बच्चे को कि तुम मुझे थका देते हो, परेशान कर देते हो। मुझे पता है ये सारी की सारी चीज़ें आप कॉन्शियसली नहीं बोलते हैं, लेकिन जब मुंह से निकल जाता है तो ऐसे ही है जैसे आपने कहते हैं ना, चाकू पे लौकी गिरे या लौकी पे चाकू, कटती तो लौकी ही है, बच्चे ही कटते हैं, क्योंकि आपकी पर्सनालिटी तो सॉलिडिफाई हो गई है, लेकिन अभी भी उस बच्चे के अंदर में उम्मीद है। और पता है इससे फिर क्या होता है, धीरे धीरे वो बच्चे आपके सामने अपनी ज़रूरतें बताना बंद कर देते हैं। और ज़रूरतें खाली फिजिकल नहीं होती, साइकोलॉजिकल ज़रूरतें होती हैं, इमोशनल ज़रूरतें होती हैं। हो सकता है कोई उस बच्चे को बहुत गहरी परेशानी अंदर अंदर काट रही हो, लेकिन वो आपसे बात ही नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि आपके लिए तो वो बर्डन है। इसलिए बच्चे को आपकी प्रेजेंस में कभी भी ऐसा नहीं फील होना चाहिए कि क्यों आ गया मेरे साथ, मेरे घर में क्यों आ गया, ऐसा कभी फील नहीं होना चाहिए। उन घरों में पूछिए जहाँ पर लोग लाखों करोड़ों रुपए कमाते हैं लेकिन उनके बच्चे उनके साथ नहीं रहते। अगला पॉइंट है अननेसेसरी यूजलेस अनहेल्दी कंपैरिजन। अगर आप अपने बच्चे को अपने उसके भाई से, कज़न से, पड़ोसी से, कहीं से भी कंपेयर कर रहे हैं तो आपको लगता होगा कि आप उसको मोटिवेट कर रहे हैं, बट बेसिकली आप उस बच्चे के अंदर में क्या डाल रहे हैं, हेट्रेड डाल रहे हैं। और यही हेट्रेड धीमे धीमे इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि बहुत बार दुश्मनी हो जाती है सिबलिंग्स में, एक दूसरे की शक्ल नहीं देखना चाहते। मैं तो अच्छे घरों की बात कर रहा हूं जहां पर बहुत अच्छे स्वभाव के बच्चे आपस में जब रहते हैं तो भी राइवलरी हो जाती है, क्योंकि बचपन में अनकॉन्शियसली पेरेंट्स ने कंपेयर कर लिया। बच्चों के लिए पेरेंट्स का काम है कि उनको बता सके कि हर एक बंदा यूनिक है। अगर कोई बच्चा सौ में से सौ ला रहा है और कोई बच्चा केवल जस्ट पास हो रहा है, एक ही घर के बच्चे, तो भी दोनों यूनिक हैं, दोनों की अलग अलग कैपेसिटी है और उस कैपेसिटी को आपका काम है उस बच्चे को कंफर्टेबली फील कराना। अगर आपने ये रेस में दौड़ाने की कोशिश की दो भाई बहनों को कंपेयर करा के, तो आप जो एक दूसरे का सपोर्ट बन सकते थे वो आपने दुश्मन बना दिया। कभी भी बच्चों को वर्बली अब्यूज़ मत करिए, गाली मत दीजिए। तुम यूजलेस हो, तुम स्टूपिड हो, तुम बेवकूफ़ हो, तुम्हें कुछ अकल नहीं है, तुम ज़िंदगी में कुछ कर नहीं पाओगे। ये बच्चों के लिए शराब बन जाता है। बच्चे फील करना शुरू कर देते हैं कि कुछ नहीं कर पाते और फिर वो आप ही के ऊपर लाइबिलिटी बन जाते हैं, फिर आप ही परेशान होते हैं उनके लिए। और आपको कैसे पता वो नहीं कुछ कर पाएंगे, वो तो केवल आपका इमोशन है। अगर आपके मुंह से ऐसी बात निकल भी गई है तो जाकर के बाद में उस बच्चे से बात करिए कि मेरा दिमाग ख़राब था। एक बच्चे को एडल्ट की तरह ट्रीट करिए और अपने बचपने को, अपने अंदर के कन्फ्यूजन को उनको बताइए कि कन्फ्यूजन था, तुम बहुत केपेबल हो, तुम स्कूल में कितने मार्क्स लाते हो या कोई तुमको इंटरव्यू में क्या बोलता है, वाइवा तुम्हारा कैसे जाता है, इससे तुम्हारा फ्यूचर ना बहुत खूबसूरत हो जाएगा ना ही तो ख़राब हो जाएगा। तो कभी भी उनको उस पॉइंट पर मत छोड़ दीजिए, लाचारी वाले पॉइंट पे।
बच्चों को कभी धमकी मत दीजिएगा मैं तुम्हें छोड़ दूंगी या छोड़ दूंगा। बच्चे बहुत सेंसिटिव होते हैं, वो डर जाते हैं इतना ज़्यादा कि उनकी पर्सनैलिटी ही डरावनी हो जाती है। उनका कॉन्फिडेंस इतना ख़त्म हो जाता है कि फिर वो कुछ भी बड़ा नहीं कर सकते, कुछ भी गहरा नहीं कर सकते। और लास्ट पॉइंट है, बच्चों को एम्प्टी प्रॉमिसेस मत दीजिए। जो करने वाले हैं वो करिए, लेकिन कभी भी सौदेबाजी मत करिए उनके साथ कि तुम एग्ज़ाम में इतने नंबर लाओगे तो तुमको मैं ये सामान दिलाऊंगा। एक भाई साहब को मैं जानता हूँ, उन्होंने बहुत बड़ा प्रॉमिस कर दिया बच्चे के साथ, मैं तुम्हें मोटरसाइकिल दूंगा महंगी वाली, आठ लाख वाली। वो बच्चा लेकर आ गया मार्क्स। उसके बाद से वो बच्चे ने कभी रिस्पेक्ट नहीं किया क्योंकि वो दे नहीं पाए। ट्रीट देम लाइक एडल्ट्स। और लाइफ में कुछ कर पाना, अगर बच्चा अगर अच्छे मार्क्स ला पाएगा तो वो आपकी लालच से नहीं ला पाएगा। जो लालच से मेहनत कराई जाती है वो फिर ख़त्म भी हो जाती है। आप चाहते हो बच्चा एक्सपर्ट बने, अपने सब्जेक्ट में गहरा जाए, उसके लिए लालच मत यूज़ करिए। और बल्कि कोई प्रॉमिस करिए ही मत। प्रॉमिस अपने आप में बहुत ही बदसूरत चीज़ है। ये बच्चे को बताती है कि वो काम करने लायक नहीं है, लेकिन किसी और काम के लिए। एक्चुअली कृष्ण जो बोल रहे हैं फल की चिंता मत करो, हम फल को ऐड करके उस काम को और ज़्यादा डेरोगेटिव कर रहे हैं। अगर तुम कमरे की सफाई करोगे तो तुम्हें ये मिलेगा, तो उसका मतलब बता रहे हैं कमरे की सफाई करने लायक काम नहीं है, जब बख्शीश मिलेगी तब तुम काम करोगे। शुरू में मुश्किल पड़ेगी इन सारे शब्दों को कंट्रोल करना, लेकिन एक बार आप इनको अपने मेमोरी में डालना शुरू कर देंगे तो सब ठीक हो जाएगा। मुझे याद नहीं है कब मैंने श्रीश के साथ इनमें से कोई भी एक भी चीज़ की हो। मुझे याद नहीं है आज तक श्रीश के ऊपर मैंने एक बार भी उंगली उठाई हो। गुस्सा तो आता था, लेकिन फिर मैंने सारी चीज़ों को अपने मन के अंदर भी देखना शुरू किया कि किस तरह से जब मेरे ऊपर डांट पड़ती थी, मेरे ऊपर में मार पड़ती थी, जब मुझे ऐसे ऐसे वर्ड बोले जाते थे तो कैसा फील होता था। खैर, ZENOGA के आने के बाद से मेरी तो हीलिंग प्रोसेस बहुत तेज़ हो गई। इसलिए मैं आप लोगों को कहता हूँ कि अगर आप बहुत अच्छे पेरेंट बनना चाहते हैं तो SPPT तो ज्वाइन कर ही सकते हैं, बट अगर आप ZENOGA भी सीख रहे हैं तो भी आपके अंदर की हीलिंग जब हो जाएगी तो आपके बच्चे के अंदर में ऑटोमेटिक वो हीलिंग जाएगी। तो इसलिए दोस्तों, अगर आप में से कोई भी ऐसा है जो इस तरह के अब्यूजिव वर्ड्स को, टॉक्सिक वर्ड्स को झेल रहा है अपने पेरेंट्स की वजह से, तो अपने पेरेंट्स से बात करिए। और अगर आप ऐसे पेरेंट हैं तो अपने आप को पेरेंटिंग सिखाइए। जब तक आप केयरिंग, कंपैशनेट पेरेंट्स नहीं बन सकते तब तक आपको पेरेंट बनने का अधिकार नहीं है। I am sorry मुझे ऐसा बोलना पड़ रहा है, बट ये सच है। खाली बच्चे पैदा करने से हम पेरेंट नहीं बन जाते। मैंने काफ़ी खरी खोटी सुना दी आपको, लेकिन क्या करूं, कभी-कभी ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार। अगर आप इस वीडियो के साथ कनेक्ट हो पाए तो अपने दोस्तों से शेयर करिए, लाइक ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब किए बिना जाइएगा मत। और यहाँ पर ये WhatsApp नंबर है, इसमें ढेर सारे अलग-अलग courses हैं। मैंने सारे courses को चार पार्ट में डिवाइड किया है। एक डिसीजन मेकिंग का कोर्स है जिसको हमने धर्म के नाम से पुकारा है, spiritual ZENOGA BASIC ADVANCE COURSE है उसको हम स्मोक्ष के नाम से पुकारते हैं। रिलेशनशिप के कोर्स को हम काम के नाम से पुकारते हैं। और लास्ट में पैसे का, फाइनेंशियल फ्रीडम का, उसको हम अर्थ के नाम से पुकार रहे हैं। तो ये चार बेसिक हेडिंग है जिसमें ढेर सारे अलग-अलग टॉपिक्स हैं। वो सब आप ऐप में जाकर के डीप स्पेस नॉलेज अगर आप प्ले स्टोर पे जाएंगे तो आपको मिल जाएगा। और अगर कोई जानकारी चाहिए इन courses के बारे में तो ये WhatsApp नंबर है, WhatsApp कर लीजिए। थैंक यू दोस्त।